आई देर दोस्तों welcome to the channel knowledge in general मेरे ना मैं Amit Kashyap और आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल पर और दोस्तों आज के इस quick episode में हम यह जानेगे कि stream yard के अंदर हम background जो है animated कैसे लगा सकते हैं अगर आप मेरी बात सही तरीके से नहीं समझ पाए तो मैं आपको सिस्टम पर दिखाता हूँ यह एक stream yard का page है जो broadcast होता है उस broadcast में आप ब्लैक कलर का जो script window देख रहे हैं यह window boring सा लगता है लेकिन इस window को इस background को जो है animated बनाया जा सकता है वो कैसे बनाया जा सकता है इस tutorial के अ notification मिलती रहे and before we move ahead एक बात आप समय लीजी कि यह वहला जो चीज में आपको बताने जा रहा हूँ कि animated background कैसे लगेगा it only happens in paid version यह free version में नहीं हो पाएगा तो चलिया आए देखते हैं कि paid version में यह चीज कैसे होता है तो दोस्तों first thing first यहाँ पर हम Google पर पहले search कर लेते हैं GIF backgrounds में और 16 is to 9 के ratio में हमें चाहिए क्योंकि वही YouTube का standard size है 16 is to 9 और 1280 into 720p का चाहिए हमें तो ऐसे आप GIF जो है वो search कर सकते हैं इस तरह के बहुत सारे GIF वीडियो आपको जो है Google पर available हैं वहां से आप download कर लीजे जो भी आपको पसंद हो जब download कर लेंगे तो उसो disk पर कहां save कर रहे हैं वो याद रखिएगा so next step क्या है next step हम open करते है stream yard so दोस्तों यह हम broadcast studio के नदर enter कर गए हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि enter broadcast पर हम click करेंगे और यह broadcast यहाँ पर start हो जाएगा यहाँ पर हम enter कर गए so this is it so यह वाला दोस्तों broadcast आपके सामने है अब यह जो black screen है इसको animate कैसे करेंगे आप उस side पर दिखिएगा वहाँ पर corners में बिल्कूल comment banner और brand का option आ रहा है तो आपको brand के option पर click करना है brand के option पर click करते हैं तो यहाँ पर scroll करेंगे नीचे तो देखिए backgrounds आ रहे हैं जैसे अभी यह वाला background लगा हुआ है आपको फोटोग्राफ अपनी भी लगा सकते हैं ऐसे अभी background ऐसी लगा हुआ है अब जो GIF आपने select किया है उसको यहाँ से add करिए upload background और जो भी GIF आपने system पर save किया है वो इस तरह से यहाँ से locate कर लीजे select कर लेंगे मैंने already select कर रहा हुआ और यह यहाँ पर show होने लगेगा अब mileage इसमें मैं click करूँगा तो देखिएगा यह वाला background है वो animated हो जाएगा so GIF के थुरू आप इसको animate कर सकते हैं this is amazing thing this only happens in paid version so दोस्तों this is all for this video अगर आ कर दोस्तों कर दोस्तों